नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Education Guruji पर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली खबर आपके लिए ये है कि आज रीट भर्ती का जो विस्तृत विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा, तो ये आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है। उसके बाद में मैं आपको बता दूं कि नौ पारियों के अंदर पेपर होंगे, नॉर्मलाइजेशन भी नहीं होगा क्योंकि हर सब्जेक्ट का अलग होगा। अगर लीक भी होता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सारे सब्जेक्ट से वो अलग रहेंगे। जो दोस्तों कम संख्या वाले सब्जेक्ट हैं, जैसे पंजाबी हो गया, सिंधी हो गया, उर्दू हो गया, संस्कृत हो गया, तो इनकी परीक्षा है वो जयपुर ज़िले के अंदर करवाई जा सकती है। बाकी संभाग स्तर पर परीक्षा होने की पूरी पूरी संभावना है। और सेकंड ईयर वालों के सबसे ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं दोस्तों, तो मैं उनको एक बात बता दूं कि दोस्तों सेकंड ईयर के अंदर किन को शामिल नहीं किया जाएगा, तो जिनका बैच 2021 से 2023 है, यानी जिनके भी सेकंड ईयर की एग्ज़ाम नहीं हुई है उनको शामिल नहीं किया जाएगा। बाकी जिनकी एग्जाम हो चुकी है, जिनका बैच 2020 से 2022 है, वो शामिल है परीक्षा के अंदर, उनका रिजल्ट आ जाएगा जनवरी के अंदर, तो आप निश्चिंत रहे दोस्तों, आप शामिल हो। चलिए पूरी खबर देख लेते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए, लेवल एक का एक और लेवल दो के आठ, यानी कुल नौ पेपर होंगे। शिक्षक भर्ती हर विषय की अलग परीक्षा होगी, लीक हुआ तो भी एक ही विषय का पेपर रद्द होगा। इसके अलावा दोस्तों संस्कृत, उर्दू, सिंधी और पंजाबी के अभ्यर्थियों की संख्या कम रहेगी, इनकी परीक्षा जयपुर में हो सकती है। बल्कि चार विषय अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, हिंदी, सामाजिक और लेवल वन के अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर तय किया जाएगा कि उनको कहाँ कहाँ एग्जाम सेंटर है वो देना है। टीएसपी की भी सीटें कम आई है तो उन अभ्यर्थियों का भी थोड़ी सी नाराज़गी है, वो कह रहे हैं कि हमारी संख्या है वो बढ़ाई जाए। तो अब देखते हैं सरकार क्या लेती है। तो यही आज की खबर थी दोस्तों। इसके अलावा आपका कोई कमेंट हो तो मुझे ज़रूर बताएं, उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। और बिल्कुल 2020 से 2022 बैच वाले निश्चिंत रहे, आपको बिल्कुल शामिल किया जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा आप दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज विस्तृत विज्ञापन जारी हो जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।